बिसमिल्लायरहमाद रही, Assalamualaikum students, मैं हुआ हसान फरीद, आपका physics teacher, आज हम study करेंगे physical quantities के पारे में, तो आए स्टाट करते हैं, आज कलेशे. अब physical quantities क्या होती है students, स्बस्विशन में आउसे कुछता हूँ, suppose करें, एक शक्स बहुत नेक है, और मैं आउसे कुछता हूँ, कि बहुत नेक है, आप मुझे कहेंगे, या आप मुझे बहुत जादा नेक है, या आप मुझे एक एक बताओ कितना नेक है, या तो आप यह for example, हम दिवार का area find हो कर सकते हैं, हम इस बिशीज की length find हो कर सकते हैं, इस बिशीज की length, mass, area, volume, ये सारी, major level quantities हो थे physical quantities, इसके बाद आउसे को हम दो portion में divide करते हैं, एक को हम कहते हैं, base quantity, और एक को हम कहते हैं, derived quantity, दोनों का भी हम discuss करेंगे, लिगे base quantity है, sometimes को इक quantity इतनी simple होत पे, वो अल्रटी इतनी simple है, निसाल के तौर पर है, अगर मैं आपसे कुछू कि ये alphabet A, ये क्या होता है, आप जो आपको अपसे कुछ भी हम आपको इतनी simple है, एक तो letter है, लेकिन अगर मैं आपसे कुछ भी हम आपको अपको इक word है, ये तनी simple है, लेकिन अगर मैं आपको other physical quantities, जिनको हम दूसरी physical qualities की term में define ना कर सके है, अब ये physical qualities क्या होती है, जिनको ब्रेस बनाया है, वो कौन सी है, उसमें आ जाता है, तीन quantities है, जिनको हम basic समझते थे, length, time, और mass, ये पिल्कुल basic है, लेकिन वक्तिया साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-सा Light Intensity, और Amount of Substance, इसजिसकी मिढाव, देखे Corporate ulti, ठाetzt, पहिंदे से बाश-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-स-स-ा-ध college, कर सोथ-साथ-स-स-ा-dphin-साथ-स-स-स-A-dasa-D Asa-d-sen-s-is- अब दिस्टेस धो दोटोटे है, अब हम को मालूम है अब हमारे पास लेंग्ट एक बेस्टि थी हुआ है तो विगको हमने दो बेस्टिरिज को डिवाइट के हमारे पास नहीं कॉंटिटी है इस इं से मिलकर नहीं है यह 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 इनसे derived हुई है, इसे भूलेंगे यह derived quantity है, तो यह है derived quantity की definition आता है, जिनकी definition दूसरों पर base करती हो, जैसे के स्पीर की definition ने, उसकी definition में 2 base quantities आती है, तो फिर, जो पहली definition में लिखिया है, which cannot, बस not what आते है, तो which are defined in terms of other physical quantities, यह वो है, जिनको दूसरी physical quantities के term में define किया जाता तो यह होगी, derived quantities की definition, अब derived quantities में क्या जाता है, अभी example की तौर पर में दोती ही देता हूँ, इसमें speed है, इसमें force है, उसमें acceleration है, यह सारी-सारी quantities यह है, यह दूसरी बात, derived quantities is unlimited होगी, यह हर रोज नहीं quantities discover हो रही है, invent हो रही है, तो इनमें base से सिरफ साथ ही, लेकिन derived quantities बह हो जाता ही, अगरे discuss करते है, next is, students, अभी हम discuss करते है, measurement कैसे करनी है base quantity, measurement of a base quantity, simple आप लोगे बताना है, यह short question है, के measurement of a base quantity involves two steps, तो गोस्टेप्स आपको चाहिए, अगर आपको किसी base quantity को measure करना चाहते है, सबसे पहला step है, the choice of standard, आपको कोई ना कोई standard जो हो चूज करना पढ temperature 1, base quality है, आपने base quality को measure करना, temperature को measure करना, तो सबसे आप बने को एक standard चूज करना पड़ेगा, उसको measure करने के विछागे, विछ आपको महिर मीजा करना है, लेकिन प्रतर तरासव नहीं होगा, आप उसको measure कर सके करेंगे, जग तो इसका महिर चूज कर सके कर ना, आप चूज लेकिन हमने उसके बात क्या करना है, उसको मेर करने के लिए, बाकी स्टेंड बाकी चीजों को, उसके साथ, उसके साथ, उसके साथ, उसके साथ, उसके साथ, उसके साथ, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, उसके लिए हमें एक प्रोसीजर बना पड़ेगा, जैसे हम तर लेकिन अगर मैं लोहे का बाट हुआ है तो इन बदे के पास अगुठ है तो यह तो बहुत बहुत है। इस सारी बाते में short question की form में दे रहूं, ताके theory के साथ-साथ आपके short questions भी रढ़ी हो, एक physical quantity में बड़ा दो चीज़ आएंगी, याद रखिए, एक physical quantity में पहली चीज़ आएगी, numerical value, जिसे आप दूसरे रफास में magnitude भी कह सकते हैं, और दूसरी चीज़ आएगी physical quantity में, उस physical quantity का unit, तो यह दूचीज़ है, तो यह दूचीज़ है, तो यह दूचीज़ है, तो आप बोलेंगे, it possessed a numerical value, यादिक it possessed a magnitude, and it possessed a unit, यह बात याद रखिएगा, कि unit and magnitude आपस में related होते हैं, इवन कि एक बूसरे को फर्ख भी ढाल सकते हैं, याद रखिएगा unit and magnitude का आपस में inverse relation होता है, निसाल के तौरपर, for example, अगर मैं चलिए मैं सको बात रखिएगा, तो मैंने तो बात रखिएगा, अगर मैं बात रखिएगा, अगर मैं बात रखिएगा, तो यह हमारे पास दो बाते होंगे, अगर मैं बात रहा था, कि unit and magnitude का रखिएगा, इसका क्या मतलब है, देखो मैं तो मैंने तीन किलो मिटेट रखिएगा, जरा चैको और साथ मैंने को 3 है, अगर कोई कहता है, सार मीटर में बता है, अगर मैं मीटर में बता हूँँगा, तो मैं थीन हजार मीटर ट्रेवल की, जैसे ही मैं छोटे unit पर आया, मेरा जो magnitude है वो बढ़िया, तो यह मैं कहरा हूँ कि unit और magnitude के इंवर सलेशन है, अगर हां बड़े unit की बात करेंगे, तो मैं की तुम फोड़ा पने है, अब सब्सक्राइब है, अब सब्सक्राइब है, तो हमने पढ़िया कि unit जरूरी है, लेकिन पर units किस तरह की होने चाहिए, अब पुराने जमाने में, एक unit चलता था, ब्रिटिश में, जिसे हम कहते थे, imperial unit, imperial unit इसने कहते हैं कि यह kings जो थे, बाच्चाव में उनकी सल्किनत पर, उनकी empire में चलता था, एक और नाम इसको English unit कहते हैं, क्योंके जो ब्रिटिश पीपल है, उनको हम English भी कहते हैं, यह unit कहते, यह unit कहते हैं, यह unit कहाते में लिदे की चाहिए हो unit का, तक हम उसको एकंगा है एक इंच, आपके सुनाओगा, यह imperial unit है, इंच एक imperial unit है, फुट एक इंपरियाएंट है और, यार्ड भी एक इंपरियाएंट है और यह सारे यथा लेंट हैं अब च्छार प्रति कि खरें हैं पूरे बाजु की ऐसे हम यार्ड के पहते हैं तो लोग चापते थे कि एक SI unit हो जो हज़गा अपनी के बलू तो फिर system international units, आज एक SI units लेते हैं सबसे परे मैं आपको बताता हूँ कि बेस units कहा है What are base units? तो जसके नाम से पता सल रहा है, base units कहा हूँगे base quantities, यह जो साथ है, इनके units बनेंगे उने, हम base units कहेंगे तो यहां सिस की definition है, कि units of base quantities base quantities कहा थी याद, जिनके definition बूसरे quantities पर नहीं हो सकती है तो पिर हम base units के बारे में यही कहेंगे, के they cannot be defined in terms of other units अब जर लेकिन, length-ka unit बताना है, length-ka unit नहीं हो सकता है, foot भी हो सकता है यार भी हो सकता है लेकिन, वह सारे units कुरान के बंगा कर दिया है, के वह तो फसल फसल बेरी कहके है हमें एक standard हाई एठा आगा, जो पूरी दुन्या में आरा है वह standard है, और वह standard है लेने को है Kelvin, अब स्कोफेसे लेने के लेने के लेने के लेक्तिक लेक्तिक लेट है, वो MPR है, जिसे scientist MPR के लाँकर A, Light Intensity का लेट है Candela, जिसे हम CD का लेक्ति है, Candle Light का सिंबल होता है, Amount of Substance का unit है, Mole, Chemistry में आप लोगो निसको बड़ा होगा Mole unit है, और इसका सिंबल है M-O-L-D, इसको लिखेंगे इस तरह से, अबसर देखें, यहां पर हमारी पास यह Base Quality के 7 थी, तो Base Units भी कितने होगे याद रिखेंगा, Base Units भी 7 होतें, आपको मज़े की बाद आऊ, कि पूरी दुनिया में 3 मुमालिक ऐसे हैं, जिन्होंने Base Units अपनाने से इंकार कर दिया, और वो अभी भी Inch, Foot और Yard में calculation करते हैं, और अगर आप कहीं पर दी, जाएं अगर आप ऐसे कोई भी बचा, यू में से गया हो, तो उसने देखा होगा कि, अमेरिका के अंदर जितने भी Science आपको नजर आएंगे, वो Kilometers में होगे, वो Miles में होगे, और Kilometer पाकिसान आपको हार जगा दाते हैं, इसमें अपने मियानमार और लाइबरिया के 3 मुमालिक हैं, जिन्हों ने अभी तक SI unit accept नहीं किया, वो अभी इंच, Yard, or feet, or miles for long किनी चीज़ों को चला जाएं, Imperial units. अब दूसरे important बच्चे मेरे से कुछने हैं कि सर्, देखें, किसी के साथ prefix नहीं है, लेकिन, खाली meter ने kilo meter नहीं है, second ने kilo second नहीं है, इसी तरह, ampere, kilo amperes नहीं है, लेकिन, जब हम यहां बात करते हैं, जब हम यहां बात करते हैं, कि लो कहां से आगे बाकियों में तो यह बढ़ा चा कुसर है, इसका अंसर बटा ही है, कि जब हमने SI unit दिये तो हमने, कोशिशिक की, कि SI unit होने चाहिएं, इसी तरह, इसी तरह, मिलिसेक्टी बहुत हो जाता हमारे, यह उसी तरह, अगर हम बहुत देखे, मैस जो हमारा human scale पर रहे, तो मिलो kg में बनता है, अगर हम ग्राम करने तो बहुत चोटा हो जाता, तो यह reason थी, derived quantity के, आपके हैंगे, कि units of, derived quantity are quantity, और फिर हम इसको यह भी define कर सकते हैं, कि यह वो units से जिनकी definition, जिनकी definition दूसरों पर की रहती है, तो फिर derived units can be defined, in terms of, other, base units, हाँसर दिके, यहांपर यहांके सामने, derived quantities रिकोंगा, और फिर हम पढ़ेंगे, उनके units, यानिके, derived units, आज रदेगे, derived quantity क्या होती है, derived quantity मैंने आपके सब्सक्राइब इसकी है, कि इनकी कोई कताब fix नहीं है, सुच मैंने आपके इसकी mass acceleration हो रहा, तो derived quantity की कताब fix नहीं होगे, तो derived units में कितने होगे, unlimited, मैं यहाँ पर सिर्फ कुछ examples से बापर लेखूँगा, ताकि हम चीज़ों पर understand करें, तो इसकी examples कौन कौन सी है, उनमें है माले पास, number one है, number two है, volume, number three है, speed, जिसको velocity भी आपढ़ेंगे, unit wise दो में चीज़ें सेम है, तोड़ा सा फर्के भी बाद में बताऊंगा, इसी तरह acceleration, और जो G है 9.8 जिसे value होती है, gravity acceleration है, उसके बाद, force, अज़र देखेगा, force की जिखा, tension, P, बी तो एक force है, weight, बी तो एक force है, तो वो चीज़ें जो direct force हैंगे, force की terms में महिया रुतियों साबको, हम force भी कहेंगे, इसके बाद, work, और torque का unit सेम होता है, अब आपको पता है, energy का भी unit हो जाओ, जो, work का energy एक चीज़ है, फिर energy आगे तो kinetic energy भी आजाएगी, potential energy भी आजाएगी, unit भी आजाएगी, energy फिर unit निकालने का इसे भी हम डिसके करते हैं, इसी दरा हमाले पास, power, pressure, और, charge, तो उसर डिसके करते हैंगी, क्या trick है, कि मुझे निके units पता हूँ, simple है, अगर आपको किसी भी चीज़ का unit पता हूँ, आपको उसका formula पता हूँ पास, अब सर देखे, मैं, area का formula आजानता हूँ, area किसके बना कुरत है, length into width, length का unit क्या होता है, meter, width भी एक length है, meter, meter into meter, square, area का unit आगया, इसी दरा हम, volume क्या होता है, length into width into height, meter into meter into meter into meter, क्या बना का, cubic meter, तो यह मैं पास, volume का unit आगया, अब speed दिखते है, speed, क्या होती है, distance over time, distance का unit क्या होता है, meter, time का unit क्या होता है, second, क्या बना, meter per second, अचा, इसको युँ लिख लो, या यह second नीचे लिख लो, अब acceleration, acceleration क्या होता है, यह भी आपने पड़ा, अब mass का unit क्या होता है, kg, acceleration का अभी निकाला, क्या unit है, meter per second square, तो यह बना force per unit, kilogram, meter per second square, याद रिखेगा, क्योंके newton का force पर बहुत काम था, तो इसी को हम newton भी कहते हैं, kilogram meter per second square को, अब ज़र देखे, next क्या मादे पास, torque, force, एक unit भी आपने फादूला पड़ा, force का unit क्या पड़ा, force का unit क्या पड़ा, newton, और distance का meter, एक unit भी बना वर का, newton, meter, लेकिन अगर मैं newton की यह बना value, kg, meter per second square के दर पूट कर दो, तो यह आजगा kg, meter per second square, यह newton की जगा आजगा, meter, यह meter इस meter से मिल्ठी का होगा, तो यह बनेगा kg, meter square per second square, और, यह भी बनेगा kg, meter square per second square, इसको अगचों दूसरा नाम देते हैं, एक scientist के नापर, जाउल कहते हैं, सब्सक्राइब जाउल कहते हैं, यह पावर का फावर में मालूम है, यह बनेगा, यह बनेगा, Newton per meter square, जिसको अगर मैं चाहूँ, तो Newton की value कुट करूँ, kilogram meter per second, यह बनेगा, Newton की बनेगा, यह बनेगा, kilogram meter square, यह बनेगा, kilogram meter square, kilogram meter square, जिसको हम, Pascal भी कहते हैं, अब चीज रहे हैं, अब चेकंट की से, full up to do, अब चरेंट बचेए, बचेए, बड़ा जब जब दसक्रास कुशा रहा हूं, क्पुशन है, इस से, चार्ज बहुत बहुत बैसी चीज़ है, आप उसको derive quantity करा है, और चार्ज से की क्राइब बनता है, और current को आप base कहरे है, कि या बहां इसको तो ड्राइब भी हो नचीजए ड़ा सब्सक्षाम का कजन ऊकुछत है, इसका अंसर यह है कि हमारे पास सिर्फ यह बहातनी की चीजदी ती बहुत सब्सक्राइब, बगैं यह भी है देखला होता है, कि उम्सक्राइब कहा हैं में एक रहें सब्सक्राइब नियुक्त है।